हेलो स्टूडेंट स्टूडेंट एक चीज़ तो मैं ज़रूर बोलूँगा कि अगर UP state medical faculty merit base admission ना लेकर एंट्रेंस बेस एडमिशन लेती तो इतना तो कंफर्म है कि ज़्यादातर बच्चे इसका फॉर्म भरने में ही अपनी आधी प्रिपरेशन उड़ा देते। पता है क्यों? क्योंकि इसके फॉर्म भरने में इतनी सारी समस्याएँ हैं कि हर कैंडिडेट लगभग परेशान है। मैं दोस्तों आपको इस वीडियो में इन सारी समस्याओं का सॉल्यूशन बताऊंगा और मैं आपको बता दूं कि टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, सारी समस्याओं का सॉल्यूशन तो होगा ही होगा दोस्तों। इस चीज़ से आप बेफिक्र रहो कि आपका नहीं होने वाला है, तो ये चीज़ मत सोचना कि आपका कुछ भी नहीं होगा। तो आप इसकी वेबसाइट पे आ जाना और यहाँ पर क्लिक कर देना, तो आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा जहाँ से आप फॉर्म भर पाते हो। तो इनकी वेबसाइट पे आप देख सकते हो कि यहाँ पर जीमेल का ये लोगो बड़ा सा दिखाई दे रहा है और इसका संकेत ये है कि आपको प्रॉब्लम है तो जीमेल कीजिए हमें। जीमेल, ये जीमेल दी हुई है, आप लोग नोट कर लीजिए, या फिर आप इसी जीमेल पे जैसे ही आप क्लिक करोगे ना तो ऑटोमेटिक ये आपको जीमेल के ऑप्शन पे ले जाएगी। वहाँ पर जो भी मैसेज होगा आप लोग टाइप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। यहाँ पर इन्होंने जो फ़ोन नंबर दिए हैं ना, कोई रिस्पॉन्स आपको नहीं मिलेगा क्योंकि कॉल उठा ही नहीं रहे ये लोग, कॉल उठा ही नहीं रहे। मैंने कई बार कॉल किया इन लोगों के पास। अब समस्याएं दोस्तों एक नहीं है, बहुत सारी। अभी जिन बच्चों ने फॉर्म नहीं भरा है उनके पास प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है। अब यहाँ पर आप न्यू रजिस्ट्रेशन करने जाओगे तो आप रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा, वहाँ पर आपका स्टेट ही नहीं सिलेक्ट हो रहा है। स्टेट और सिटी, इंडिया तो पहले नंबर पे सिलेक्ट है ही, वहाँ पर स्टेट और सिटी तो सिलेक्ट हो ही नहीं रहा। अब ये क्या प्रॉब्लम है, ये सही होगी कि नहीं होगी, ये तो कंफर्म कंफर्म दोस्तों नहीं है कि कब सही होगी, लेकिन सही तो होगी दोस्तों, ये चीज़ तो कंफर्म है। उसके बाद जिनको लॉगिन करना है, जिनका फॉर्म भर चुका है, वो लोग विजिट यहाँ पर करें। यहाँ से आप लोग चेक कर सकते हो कि आपकी फ़ीस सक्सेसफुल हो चुकी है या नहीं हुई है। अब जिनकी फ़ीस कट चुकी है और सक्सेसफुल नहीं हुई है, मैं पहले उनकी बात कर लेता हूँ। दोस्तों मैं आपको बता दूँ, अगर आपकी फ़ीस सक्सेसफुल नहीं हुई है तो इस चीज़ को लेके टेंशन ना लें, बस आपके बैंक अकाउंट से फ़ीस कट चुकी हो, बस इस चीज़ का आप लोग विशेष ध्यान रखें। अगर फ़ीस कट चुकी है तो आपकी फ़ीस सक्सेसफुल हो जाएगी, वो चाहे दस घंटे में हो, बारह घंटे में, एक दिन में, दो दिन में, तीन दिन में। पिछले साल की मैं आपको बता दूं, काफ़ी बच्चे थे जिनका तीन तीन दिन में फ़ीस सक्सेसफुल हुआ था। अभी एक स्टूडेंट है या मेरा दोस्त ही आप बोल लो, उसने फॉर्म भरा है और उसका 12 घंटे में फ़ीस सक्सेसफुल हो गया था। 12 घंटे में उसने कॉल किया मेरे पास कि मेरा फ़ीस सक्सेसफुल हो गया। तो इसलिए आप लोग टेंशन ना लें, आपका फ़ीस सक्सेसफुल हो जाएगा। अब बात रही जो लोग नए कैंडिडेट हैं, अभी फॉर्म नहीं भरे हैं और या फिर भरने वाले हैं, तो जाहिर सी बात है आप लोग फॉर्म भरोगे। तो मैं आपको बता दूं कि इनकी वेबसाइट इतनी बिजी है कि आप पूछो ही ना। पता है क्यों? काफ़ी बच्चे इसका फॉर्म भर रहे हैं, लेकिन उससे ज़्यादा बच्चे इसकी वेबसाइट पे बार-बार विजिट कर रहे हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि काफ़ी बच्चों का फॉर्म भरा गया और उनकी फ़ीस सक्सेसफुल हुई नहीं, तो वो बार-बार अपना लॉगिन करके इसका फॉर्म देख रहे हैं कि फ़ीस सक्सेसफुल हुई कि नहीं। तो इसलिए बार-बार इस वेबसाइट पे विजिट किया जा रहा है, जिस कारण से ये वेबसाइट और भी ज़्यादा बिजी है। और ये वेबसाइट का जो हाल है ना, ये इसी साल नहीं हर साल होता है। प्रीवियस ईयर का भी आप उठा के देख लोगे ना, तो ऐसे ही इनका सिस्टम था, ऐसे ही इनकी फ़ीस सक्सेसफुल नहीं हो रही थी। तो आप लोग अब फॉर्म भरना है, अगर अभी तक नहीं भरा है तो आप कैसे भरें जिससे सब कुछ सही रहे, चलिए मैं बताता हूँ। दोस्तों क्या है कि ज़्यादातर बच्चे फॉर्म 10 मॉर्निंग में 10 बजे के बाद से लेके शाम के 6 बजे तक भरते हैं ज़्यादातर बच्चे। मैं तो आपसे यही कहूँगा कि इस टाइम पे आप लोग फॉर्म ना भरें, अगर आप लोग चाहते हो कि कोई प्रॉब्लम ना आए। एक चीज़ मैं बता दूं, ये प्रॉब्लम सारे कैंडिडेट के साथ हो रही, इसलिए दोस्तों मैं आपसे यही बोलूँगा कि इसका अगर आप फॉर्म भरना चाहते हो, अगर आपका कोई साइबर कैफ़े वाला परिचय में है तो आप मॉर्निंग में तीन बजे के बाद, अब आप लोग सोच रहे होगे मॉर्निंग में कैसे भर देंगे, मॉर्निंग में तीन बजे के बाद छः बजे तक आप लोग इस बीच में फॉर्म अगर भर दोगे ना, तो यकीन मानो मेरा आपका फॉर्म सक्सेसफुल फिल हो जाएगा। ये वेबसाइट की प्रॉब्लम है दोस्तों, साइबर कैफ़े वाले के पास कोई प्रॉब्लम नहीं कि वहाँ पे सर्वर वीक है, उनका तो रोज़ का काम है, उनके पास कोई प्रॉब्लम नहीं होती, उनके पास वाईफाई होता है, सारी व्यवस्थाएँ होती हैं, तो उनके पास सर्वर की कोई प्रॉब्लम नहीं होती। लेकिन ये प्रॉब्लम वेबसाइट की है। तो अगर आपके परिचय में कोई साइबर कैफ़े वाला है, आपके रिलेशन में, आपके दोस्त का कोई भी है, तो आप उससे संपर्क कीजिए और उससे बोलिए कि मेरा फॉर्म भरना है और आप इसका फॉर्म जो है वो मॉर्निंग के टाइम ही भरिए, क्योंकि बहुत सारी समस्याएँ आ रही हैं। तो चांस है दोस्तों कि आपका फॉर्म सौ परसेंट सक्सेसफुल हो जाए, फीस उसी टाइम पे दिखा दे सब कुछ, क्योंकि इस टाइम पे कोई भी इस वेबसाइट पे विजिट करने वाला नहीं है, क्योंकि सभी लोग सोते रहते हैं और ज़्यादातर मॉर्निंग में ही इसका इसका सारा कुछ होता है। तो अगर आप भर सकते हो तो भरिए, क्योंकि मेरे पास इसका कोई सॉल्यूशन नहीं, मैं सिर्फ आपको एक तरीका बता रहा हूँ जो तरीका है फॉर्म भरने का।
और आप सोचो कि मैं इसका कोई सॉल्यूशन दे दूं या कैसे इसका फॉर्म भरे सही से, तो मेरे पास ना है ना साइबर कैफ़े वाले के पास, या फिर ये वेबसाइट ही सही काम करे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आपने देखा होगा, आपने और बहुत सारे फॉर्म भरे होंगे, वहाँ पे ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आती, लेकिन इनकी वेबसाइट पे ये प्रॉब्लम है। तो इसका सॉल्यूशन यही है कि अगर आप तीन से छः बजे के बीच में मॉर्निंग के टाइम पे फॉर्म भरते हो तो सक्सेसफुल होने के जो चांस हैं वो सौ परसेंट बढ़ जाएंगे कि आपकी फ़ीस भी सक्सेसफुल दिखा दे और फॉर्म में भी कोई प्रॉब्लम ना हो। और एक चीज़, आप लॉगिन कर रहे हो और लॉगिन भी सही से नहीं हो रहा है तो आप लोग मॉर्निंग में तीन बजे, एक से तीन बजे के बीच उठ जाइए रात के, उस टाइम पे आप लॉगिन करके चेक कीजिए, हो सकता है आपका लॉगिन आसानी से हो जाए, कोई प्रॉब्लम ना हो। क्योंकि एक कैंडिडेट है जिसने अभी मैसेज किया था कि मैं लॉगिन कर रहा हूँ तो वहाँ पर मेरा सब कुछ मांग रहा है, वहाँ पर मेरे मार्कशीट मांग रहा है, सब कुछ मांग रहा है, लेकिन सही से लॉगिन नहीं हो रहा है। तो आप भी यही कर सकते हो कि आप एक से रात के एक बजे से आप चार बजे के बीच में आप लॉगिन करेंगे तो चांस होगा कि आपका सही से ये ओपन हो पाए। तो यही सॉल्यूशन है दोस्तों, इसके अलावा मैं और कुछ शेयर नहीं कर सकता। और जो भी है आप लोग अगर कर सकते हो तो करिए। इसके अलावा दोस्तों आप अगर मॉर्निंग में भरते हो तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है, ये तो आपको कन्फर्म, मतलब आप दस बजे के बाद मॉर्निंग में भरते हो तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि काफ़ी लोग वेबसाइट पे विजिट करते हैं तो ऐसा कुछ हो सकता है। तो वीडियो को ज़रूर शेयर कर देना उन लोगों तक जो लोग इसका फॉर्म भरे हैं और प्रॉब्लम आ रही, ताकि उन लोगों को थोड़ी सी राहत मिल सके। क्योंकि मैं आपको बता दूं फ़ीस सक्सेसफुल नहीं हुई है तो इस चीज़ के लेके टेंशन ना लें, फ़ीस सक्सेसफुल हो जाएगी। कोई सवाल है कमेंट कर देना। telegram group का लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, उसे ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर कोई सवाल हो पूछ लेना, या फिर इंस्टा आईडी दे दूँगा, वहाँ पर कोई सवाल हो तो पूछ लेना। तो यहाँ पर आप लोग इसका फॉर्म भरना चाहते हो तो बिल्कुल नीचे आना, तो यहाँ रेड कलर के जो ऑप्शन है तो यहीं से सारे के सारे कुछ हो रहा है, क्योंकि वेबसाइट पूरी तरीके से अभी बदल गई है, वहाँ पर जीमेल का लोगो है तो ये बिल्कुल नीचे आ गया है छोटा सा, तो हो सकता है आपकी समझ में भी ना आए। तो यहाँ से आप न्यू रजिस्ट्रेशन और लॉगिन कर सकते हो।